हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल KAVINDRA BHAIYA। तो आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः का नागरिक शास्त्र, यूपी बोर्ड का पाठ दो। पाठ का नाम है ग्रामीण स्थानीय स्वशासन। तो देखिए दोस्तों, हम इस पाठ का सभी प्रश्न उत्तर देखेंगे। प्रश्न वन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। देखिए हमने यहाँ पर पूर्ति करके दिखाया है। जैसे कि प्रश्न है, ग्राम पंचायत का चुनाव यहाँ पर रिक्त स्थान वर्ष के लिए होता है, यानी कि यहाँ पर पूछ रहा है कि ग्राम पंचायत का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है, तो हो जाएगा पाँच वर्ष के लिए। यहाँ पर पूर्ति कर लेंगे रिक्त स्थानों की। अगला है, पंचायत समिति के सदस्यों को चुनने वाले मतदाता की आयु कम से कम यहाँ पर रिक्त स्थान वर्ष होनी चाहिए, तो कितनी वर्ष? अट्ठारह वर्ष। अगला है, ग्राम पंचायत के प्रधान को यहाँ पर रिक्त स्थान है कहते हैं, तो ग्राम पंचायत के प्रधान को ग्राम प्रधान कहते हैं। अगला है, पंचायत की जिम्मेदारी गांव की दशा यहाँ पर रिक्त स्थान है की होती है, तो पंचायत की जिम्मेदारी क्या होती है? गांव की दशा को सुधारने की होती है, तो यहाँ पर हो जाएगा सुधारने की पंचायत की जिम्मेदारी होती है। अगला, पंचायत को सरकार द्वारा यहाँ पर रिक्त स्थान मिलता है, अनुदान मिलता है। क्या मिलता है? अनुदान मिलता है। अगला प्रश्न है दो नंबर, दिए गए कथनों में जो सही हो उनके आगे सही और जो गलत हो उनके आगे गलत का चिन्ह लगाइए। देखिए हमने यहाँ पर लगा के दिखाया जैसा कि प्रश्न है, पंचायत समिति का कार्य ग्राम में रोशनी का प्रबंध करना है, ये क्या है? सही है। अगला, हर ग्राम सभा में एक पंचायत समिति होती है, ये भी क्या है? सही है। पंचायत समिति के सदस्यों की संख्या निश्चित होती है, ये क्या है? गलत है। मेला, दुकान, मकान आदि पर लगे कर द्वारा गांव पंचायत को आय होती है, ये क्या है? सही है। अगला प्रश्न है तीन नंबर, मिलान कीजिए। यहाँ पर देखिए मिलान करना है हमें, यहाँ पर दिया है जैसा कि दिया है बढ़ई, शिक्षक, डॉक्टर, राजगीर, कुम्हार, और यहाँ पर इनके कार्य दिए गए हैं। हमें मिलान करना है कि किसका सही कार्य है। जैसा कि बढ़ई है, बढ़ई क्या करता है? लकड़ी का सामान बनाता है। शिक्षक शिक्षण कार्य देखते हैं, डॉक्टर इलाज करते हैं, राजगीर घर बनाना इनका कार्य होता है, कुम्हार मिट्टी के बर्तन बनाना। अगला प्रश्न है चार नंबर, ध्यान से पढ़िए और बताइए। प्रश्न है, ग्राम पंचायत के सदस्यों को चुने जाने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? इसका उत्तर हो जाएगा न्यूनतम अट्ठारह वर्ष। अगला है, अपने ग्राम सभा के प्रधान का नाम लिखिए। ये आप स्वयं कीजिए, आपके जो भी ग्राम सभा यानी कि आपके गांव के जो भी प्रधान होंगे उनका आप यहाँ पर नाम लिखिएगा। और अगला जो प्रश्न है आप ये भी स्वयं कीजिएगा।
अगला प्रश्न है, ग्राम पंचायत के कार्य लिखिए। इसका उत्तर हो जाएगा, पंचायत की जिम्मेदारी गांव की दशा सुधारने की है। ग्राम पंचायत यह देखती है कि गांव की जनता प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के द्वारा स्वास्थ्य की सुविधा प्राप्त कर रही है या नहीं, यह बच्चों की शिक्षा के लिए विद्यालय की निगरानी करती है। गांव की गलियों में खड़ंजा बिछवाने, सड़क बनवाने, पानी की निकासी के लिए नाली बनवाने, बिजली, पीने के पानी इत्यादि की व्यवस्था तथा जन्म और मृत्यु का ब्यौरा तैयार करने की जिम्मेदारी ग्राम पंचायत की होती है। यह जरूरतमंदों की पहचान करने और कार्यों की प्राथमिकता का निर्णय भी अपनी बैठकों में करती है। गांव की सार्वजनिक संपत्ति का रख रखाव एवं इनके खरीदने तथा नीलामी का कार्य ग्राम पंचायत द्वारा ही होता है। पंचायत अपनी आमदनी तथा खर्च का हिसाब किताब रखती है। वर्ष में दो बार ग्राम पंचायत की बैठक होती है। बैठक में ग्राम पंचायत यह देखती है कि पंचायत समिति अपने कार्य ठीक ढंग से कर रही है या नहीं। अगला प्रश्न विद्यार्थी स्वयं करें। अगला है, यदि आपके गांव में पंचायत न होती तो क्या कठिनाई होती? इसका उत्तर हो जाएगा, ग्राम पंचायत की जिम्मेदारी गांव की दशा सुधारने की है। उनका कार्य है प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र द्वारा दी जाने वाली सुविधा गांव की जनता को उपलब्ध करवाना, बिजली, पानी की व्यवस्था करवाना, सड़कें एवं नाली बनवाना तथा जन्म एवं मृत्यु का ब्यौरा तैयार करवाना इत्यादि। यदि हमारे गांव में पंचायत नहीं होती है तो हमें इन सुविधाओं से वंचित रहना पड़ता है और बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता। अगला प्रश्न पाँच नंबर है, ग्राम पंचायत के सदस्यों को चुनने के लिए आप वोट क्यों नहीं दे सकते? इसका उत्तर हो जाएगा, क्योंकि ग्राम पंचायत का सदस्य चुनने के लिए मतदाता की उम्र कम से कम अठारह वर्ष होनी चाहिए। अठारह वर्ष से कम होने पर आप वोट नहीं दे सकते। तो देखिए दोस्तों, इसमें इतना ही प्रश्न दिया था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।